गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम लोग एक्सरसाइज 3.5 के क्वेश्चन नंबर 4 को सोल्व करेंगे। प्रीवियस लेक्चर में हम लोग तीन क्वेश्चन सोल्व कर चुके थे। फर्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4 का, a part of monthly hostel charges is fixed and the remaining depends on the number of days one has taken food in the mess. इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि हॉस्टल चार्ज का एक पार्ट जो है ना मंथली वो फिक्स्ड है और दूसरा पार्ट इसका डिपेंड करेगा कि कितना दिन आप उस हॉस्टल के मेस में खाना खा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे हॉस्टल चार्ज दो पार्ट में देना है, एक पार्ट तो आपका फिक्स रहेगा और दूसरा चार्ज डिपेंड करेगा कि आप उस हॉस्टल के मेस में कितना दिन खाना खा रहे हैं, ठीक है। When a student A food for twenty days C has to pay R S one thousand as a hostel charge. अब उसमें एक स्टूडेंट ए है जो ट्वेंटी डेज़ उसमें खाना खा रही है, ठीक है, और वो पेड की one thousand rupees. Whereas a student B who takes food for twenty six days pay R S one thousand one hundred eighty as a hostel charge. अब दूसरा स्टूडेंट इसमें बी है जो ट्वेंटी सिक्स डेज़ खाना खाने के बाद मंथली चार्ज जो हॉस्टल चार्ज है one thousand one hundred eighty rupees pay की, ठीक है। तो find the fix charges charges and the cost of food per day. तो इसमें हमको बताना है कि फिक्स चार्ज क्या होगा और cost of food per day क्या है, ठीक है, ये फाइंड करना है। अब इस तरह के दो क्वेश्चन को हम लोग प्रीवियस लेक्चर में सोल्व कर चुके हैं। एक क्वेश्चन था हमारा टैक्सी वाला और दूसरा क्वेश्चन था लाइब्रेरी वाला, ठीक है। अब ये तीसरा क्वेश्चन हमारा आ गया हॉस्टल वाला। अब ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है, ठीक है, तो इसको देख के आपको कंफ्यूज नहीं होना है, बस इसको अच्छे से स्टेप बाय स्टेप पढ़ना है और इसको समझ के क्वेश्चन को सोल्व करना है। अब यहाँ लास्ट में जो क्वेश्चन में दिया हुआ है कि फाइंड the fix charge, तो इसको हम लोग एक्स रुपया मान लेंगे और cost of food per day तो इसको हम लोग वाई रुपीज़ मान लेंगे, ठीक है। और उसके बाद से दो इक्वेशन हम लोग बना लेंगे। अब इसका सोल्यूशन देखते हैं। अब यहाँ पे हम लोग मान लेंगे, ठीक है, let the fix charge be R S X and the charges per day be R S Y, ठीक है। हम लोग फिक्स चार्ज को मान लिए कि एक्स रुपया है और चार्ज जो पर डे लग रहा है फूड का हम उसको मान लिए कि वाई रुपया लग रहा है। तो क्वेश्चन में दिया हुआ था कि 20 दिन खाना खाने के बाद एक हज़ार रुपया पेड करना पड़ा। तो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारा इक्वेशन क्या हो जाएगा, तो ये तो फिक्स चार्ज लगना ही है। अब एक दिन का खाने का वाई रुपये चार्ज है तो 20 दिन का क्या हो जाएगा, ट्वेंटी वाई हो गया। तो ये x plus twenty Y one thousand हो जाएगा। इसको हम लोग इक्वेशन फर्स्ट मान लेंगे।
और सेकेंड इक्वेशन क्या हो जाएगा, x plus twenty six y, ठीक है, ये स्टूडेंट बी के लिए है, यह हमारा हो जाएगा one thousand one hundred eighty rupees, ठीक है। ये इक्वेशन टू आ गया। अब दो इक्वेशन आ गया, इसको आप लोग इजीली सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। हम यहाँ पे क्या किए हैं, subtracting one from equation two we get. अब इक्वेशन वन को यहाँ टू से हम लोग सब्ट्रैक्ट कर लिए हैं, आप चाहें तो टू को वन से भी कर सकते हैं, ठीक है। अब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स वाई से ट्वेंटी वाई जाएगा तो सिक्स वाई हो जाएगा। अब इसको हम लोग माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा वन हंड्रेड एटी। अब यहाँ से वाई निकालेंगे तो सिक्स आके डिवाइड हो जाएगा तो ये थर्टी आ गया, ठीक है। अब इस वैल्यू को putting y equal thirty in equation first we get, अगर इक्वेशन फर्स्ट में हम लोग रखेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, एक्स प्लस ट्वेंटी वाई है तो x plus twenty y, y कितना है थर्टी है, ये वन थाउजेंड हो गया। अब ये मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग तो सिक्स हंड्रेड हो जाएगा, तो x plus six hundred one thousand के इक्वल आ गया। तो यहाँ से एक्स हमारा कितना हो जाएगा, अब सिक्स हंड्रेड आके इधर माइनस हो जाएगा तो ये आ गया फोर हंड्रेड, ठीक है। तो देयरफॉर जो हमारा फिक्स चार्ज है इसको हम लोग एक्स रुपये माने थे तो ये हमारा आ गया four hundred and charge per day, per day जो पर डे का जो चार्ज है इसको हम लोग वाई रुपये माने थे और ये हमारा आर एस आ गया थर्टी, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको सोल्व कर लेंगे। अब इसका सेकेंड क्वेश्चन है, सेकेंड क्वेश्चन इसका दिया फ्रैक्शन वाला, ठीक है। तो हम लोग फ्रैक्शन वाला दो क्वेश्चन पहले कर चुके हैं, उसी टाइप के ये क्वेश्चन है, इसको आप लोग खुद से सोल्व कर लीजिएगा, ठीक है। इसमें हम न्यूमरेटर को एक्स मान लेते हैं और डिनोमिनेटर को वाई मान लेते हैं, फ्रैक्शन हो जाता है हमारा एक्स बाई वाई। अब किसमें क्या ऐड करना है न्यूमरेटर में और कहाँ पे क्या डिनोमिनेटर में से माइनस करना है या प्लस करना है, अब उसके हिसाब से क्वेश्चन के हिसाब से हम लोग उसको लिख के इक्वेशन हम लोग यहाँ बना लेंगे और इसको सोल्व कर लेंगे, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है, Yash scored forty marks in a test. अब यश एक स्टूडेंट का नाम है जिसको एक टेस्ट में फोर्टी मार्क्स आ रहा है, getting three marks for each right answer and losing one mark for each wrong answer. Forty marks उसको आया है तो उसको एक राइट आंसर पे, ठीक है ना, अगर एक क्वेश्चन का आंसर वो सही बता रहा है तो उसको उस समय तीन नंबर दिया जाएगा, अगर रॉन्ग आंसर बताएगा तो उसका एक नंबर क्या हो जाएगा, माइनस कर लिया जाएगा, ठीक है। Had four marks been awarded for each correct answer and two marks been deducted for each incorrect answer then Yash would have scored fifty marks. अब इसका सेकेंड केस है कि अगर उसको चार नंबर दिया जाए ईच करेक्ट आंसर के लिए और दो नंबर उसका माइनस कर लिया जाए अगर रॉन्ग आंसर के लिए, तो इस बार उसको यश को फिफ्टी मार्क्स आ रहा है, ठीक है। तो how many questions were there in the test, तो इसमें बताना है कि उस टेस्ट में कितने क्वेश्चन थे।
अब यहाँ पे इसका हम लोग सोल्यूशन देखते हैं। Let S answer X question correctly and Y question incorrectly. हम लोग मान लेंगे यस जो है एक्स क्वेश्चन जो है ना करेक्टली किया है, एक्स क्वेश्चन सही किया है और वाई क्वेश्चन को क्या किया है, वो गलत कर दिया है। तो देयरफॉर टोटल क्वेश्चन कितना हो जाएगा, ये एक्स प्लस वाई हो जाएगा, ठीक है। एक्स क्वेश्चन करेक्ट आंसर दिया है एक्स क्वेश्चन का और वाई क्वेश्चन का इनकरेक्ट आंसर दिया है, तो total question X plus Y हो जाएगा। अब क्वेश्चन के हिसाब से हम लोग यहाँ पे अब इक्वेशन बनाएंगे। पहला इक्वेशन हो जाएगा, अब एक करेक्ट आंसर के लिए उसको थ्री नंबर मिला है, ठीक है, और एक नंबर उसका कट गया है एक रॉन्ग आंसर के लिए, तो इस केस में उसको फोर्टी मार्क्स ऑब्टेंड हुआ है, तो three x minus y forty हो जाएगा। और सेकेंड इक्वेशन इसका हो जाएगा four x minus two y is equal to fifty. अब इस दोनों इक्वेशन को आप लोग इजीली सोल्व कर सकते हैं। अब यहाँ से एक्स वाई के वैल्यू आप लोग फाइंड कर लीजिएगा और फिर लास्ट में इसको ऐड कर दीजिएगा, तो total number of question in test आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर में दिया हुआ है places A and B are hundred kilometre apart on a highway. अब एक हाईवे पे दो प्लेस ए और बी है जिसके बीच का डिस्टेंस दे दिया है hundred kilometre. One car start from A and another from B at the same time. अब इसमें दिया है कि ए और बी दोनों पॉइंट से एक ही समय अगर दो कार स्टार्ट हो रहा है, if they if the cars travel in the same direction at the different speed they meet in the five hours. अब दोनों कार एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं और दोनों का स्पीड डिफरेंट है, तो इस क्वेश्चन में दिया कि पाँच घंटे बाद दोनों कार फिर से मिल जा रहे हैं। If they travel towards each other, अगर वो एक दूसरे की तरफ जाएं, ठीक है, तो they meet in one hour, तो एक घंटे के बाद वो दोनों कार क्या हो जाएंगे, आपस में मिल जाएंगे। What are the speed of the two cars, तो यहाँ बताना है कि इस दोनों कार का जो स्पीड है क्या है, ठीक है। अब इसका हम सोल्यूशन देखते हैं यहाँ पे। Let X and Y be two cars starting from A and B respectively. हम मान लेंगे यहाँ पे एक्स और वाई दो कार्स हैं, ठीक है, जो पॉइंट ए और बी से ये स्टार्ट हो रहे हैं। Let the speed of car X be X kilometre per hour and the speed of car Y be Y kilometre per hour. अब मान लिया कि जो कार एक्स है उसका speed X kilometre per hour है और जो कार वाई है उसका speed Y kilometre per hour है। दोनों पॉइंट के बीच का डिस्टेंस हमारा हंड्रेड किलोमीटर दिया हुआ है। अब यहाँ केस फर्स्ट हम मान लिए हैं when the two cars move in the same direction, अगर दोनों कार एक ही डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो इस केस में क्या होगा, ठीक है। In this case let the two cars meet at a point M. मान लिया कि इस केस में ये दोनों कार पॉइंट एम पे मीट कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग एक डायग्राम से, ठीक है। हाईवे पे ये दो पॉइंट ए और बी दिया हुआ है जिसके बीच का डिस्टेंस कितना है, हंड्रेड किलोमीटर है। अब एक कार हम लोग मान लिए कि ए से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, और दूसरा कार बी से स्टार्ट हो रहा है। अब दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं, ठीक है, और दोनों का स्पीड डिफरेंट डिफरेंट है। अगर सेम स्पीड रहेगा तो ये दोनों कार कभी मीट ही नहीं करेंगे। तो दोनों का स्पीड, इसका मतलब ये हुआ कि जो प्लेस ए से कार स्टार्ट होगा उसका स्पीड ज़्यादा होगा और जो प्लेस बी से स्टार्ट होगा उसका स्पीड कम होगा, तभी जाके नहीं आगे मिलेंगे। अब मान लीजिए कि दोनों कार आके पॉइंट एम पे आके यहाँ पे मीट कर रहे हैं, ठीक है।
Distance covered by car X in five hour. अब जो यहाँ पे कार एक्स है, ये डिस्टेंस पाँच घंटा में कितना कवर करेगा? तो डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला हम लोगों को पता है, ये स्पीड इंटू टाइम हो जाता है। तो स्पीड हमारा है एक्स किलोमीटर पर आवर और टाइम है पाँच घंटा, तो ये फाइव एक्स किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है। Distance covered by car Y in five hours कितना हो जाएगा? ये फाइव वाई किलोमीटर हो जाएगा। अब यहाँ पे ये कार एक्स यहाँ से स्टार्ट हुआ है और ये डिस्टेंस कवर किया है पाँच घंटा में ए एम, तो ये ए एम कितना हो गया हमारा? तो यहाँ हम लोग निकाले हैं, ये फाइव एक्स किलोमीटर आ गया। और ये कार वाई जो है, जो बी से स्टार्ट हो रहा है, ये डिस्टेंस कवर कर रहा है बी एम, तो ये बी एम किसके इक्वल हो जाएगा? ये फाइव वाई के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। ये फाइव वाई किलोमीटर हो गया और ये ए एम जो है ना, ये फाइव एक्स किलोमीटर हो गया। तो ये पूरा डिस्टेंस मेरा फाइव एक्स हो गया और ये डिस्टेंस फाइव वाई हो गया। तो अगर हम ए एम से बी एम को माइनस कर दें, ठीक है, पूरे डिस्टेंस से इसको माइनस कर दें तो किसके इक्वल आ जाएगा? ए बी के इक्वल आ जाएगा। तो यहाँ वैल्यू पुट कर दिए five X minus five Y is equal to hundred. अब यहाँ से हम लोग फाइव कॉमन ले लेंगे तो एक्स माइनस वाई कितना आ जाएगा? यह आ जाएगा ट्वेंटी। इसको मान लेंगे इक्वेशन फर्स्ट। इसका सेकेंड केस में क्या होगा? When two cars move in the opposite direction. अब मान लेंगे यहाँ पे दोनों कार जो है ना, कार ए जो है इस डायरेक्शन में जा रहे हैं, यहाँ से प्लेस ए से कार एक्स और इससे यहाँ पे इस डायरेक्शन में जा रहे हैं, अपोजिट डायरेक्शन में जब दोनों कार जाएगा तो इस केस में मान लेंगे, in this case let the two cars meet at a point P. इस केस में दोनों कार आके पॉइंट पी पे मीट कर रहे हैं, ठीक है। तो distance covered by car X in one hour, इस क्वेश्चन में दिया कि एक घंटे के बाद दोनों कार मीट कर रहे हैं, तो एक घंटा में कार एक्स डिस्टेंस कितना कवर करेगा? तो ये हो जाएगा एक्स किलोमीटर, ठीक है, क्योंकि उसका speed X kilometre per hour है। और कार वाई जो है एक घंटा में ये वाई किलोमीटर डिस्टेंस कवर करेगा, ठीक है। अब ये ए पी डिस्टेंस कितना हो जाएगा? तो ये हमारा हो जाएगा एक्स किलोमीटर, ठीक है, क्योंकि कार एक्स कवर कर रहा है और कार वाई जो कवर कर रहा है बी पी, ये हमारा हो जाएगा वाई किलोमीटर, क्योंकि एक घंटा डिस्टेंस, एक घंटा में डिस्टेंस ये वाई किलोमीटर कवर करेगा। तो ए पी एक्स हो जाएगा, बी पी वाई हो जाएगा, तो A P plus B P कितना हो जाएगा? ए से बी टोटल डिस्टेंस ये दिया हुआ है हमारा हंड्रेड किलोमीटर, तो यहाँ से एक्स प्लस वाई हंड्रेड हो गया। अब यहाँ दो इक्वेशन आ गया, सिंपली इस दोनों इक्वेशन को सोल्व करके आप लोग एक्स वाई का वैल्यू निकाल सकते हैं, वही हमारा दोनों कार का स्पीड आ जाएगा। आप लोग इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.